Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज हम लोग बात करने वाले हैं CSAB की जो राउंड होने वाली है उसका डेट शीट आ चुका है। तो बहुत लोगों को पता होगा और जिनको नहीं पता होगा वो इस वीडियो से उनको पता लग जाएगा। इसमें बेसिकली आपका जो डेट है पच्चीस तारीख को आपको डिस्प्ले किया जाएगा, जो भी josaa में सीट बचे हुए हैं उसको वहाँ से आपको एक आइडिया लगेगा कि इस बार कितना josaa में सीट खाली रह गया, उस सीट को फिल किया जाएगा CSAB के द्वारा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले जो इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा, registration payment of special round और choice filling physical verification P W D candidate का जो होता है वो ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर से शुरू होगा, जो कि सुबह नौ बजे से चालू हो जाएगा। और इसका जो रजिस्ट्रेशन और पेमेंट का लास्ट डेट होगा ट्वेंटी एट अक्टूबर फ्राइडे शाम पाँच बजे तक रहेगा। उसके बाद choice filling and physical verification जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट का है वो उनतीस अक्टूबर तक रहेगा, मतलब एक दिन ज़्यादा उनको दिया गया है पी डब्ल्यू डी को। तो ये सब आपका जब हो जाएगा, सारे रजिस्ट्रेशन आप कर लिए, पेमेंट कर दिए josaa का, उसके बाद आपका CSAB स्पेशल राउंड वन का अलॉटमेंट आएगा जो कि तीस अक्टूबर शाम पाँच बजे के करीब आ जाएगा। उसमें आपका रिजल्ट मिलेगा, आपको एक आइडिया लग पाएगा कि आपको किस कॉलेज में मिला है, आपको पता लग जाएगा उस रिजल्ट से। जब आपका रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको तीन चीज़ का ये सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे तीस अक्टूबर से लेके एक नवंबर के बीच में, फ्रीज का, स्लाइड का, फ्लोट का, सरेंडर का, विड्रॉ का और एग्जिट का। तो सबसे पहले हम लोग एक एक करके इसको समझ लेते हैं। फ्रीज होता क्या है, जैसे कि आपका जो फर्स्ट अलॉटमेंट आ गया CSAB का, उसमें जो भी आपको कॉलेज अलॉट हुए होंगे, जो भी ब्रांच अलॉट हुआ है, अगर आप फ्रीज करना चाहते हैं, फ्रीज करेंगे तो उससे आपका क्या होगा, जो भी कॉलेज जो भी ब्रांच आपको मिला है वो आप एक्सेप्ट कर लिया और उसी ब्रांच में उसी कॉलेज में आप जाना चाहते हैं। उसके अलावा आपको कोई दूसरे ब्रांच लेना नहीं है, आपको सेकेंड राउंड में नहीं जाना है। इसका मतलब ये हो गया फ्रीज। अगर आप स्लाइड करना चाहते हैं, स्लाइड का मतलब होता है कि जो भी आपको ब्रांच मिला है या जो भी आपको कॉलेज मिला है उसको आप एक्सेप्ट कर रहे हैं उस सीट को, और साथ साथ आप उससे अच्छे ब्रांच या उससे अच्छे कॉलेज जो भी मिल पाए अभी वो आप लेना चाहते हैं। जैसे आपको मान के चलिए आपको NIT दुर्गापुर में आपको कोई ब्रांच मिल गया, पर आपको NIT राउरकेला या तिरची में जाना है अच्छे ब्रांच लेकर, या फिर अच्छे एन आई टीज़ में आपको जाना है, तो आप ये स्लाइड कर सकते हैं, उससे आपको उससे बेहतर ब्रांचेज या उससे बेहतर कॉलेज आपको मिल जाएंगे। अगर आप फ्लोट करते हैं, फ्लोट का मतलब ये होता है कि जिस कॉलेज में आपको जो भी ब्रांच मिला है आप उस सीट को एक्सेप्ट कर रहे हैं और उसी कॉलेज में रहना चाहते हैं, तो आप उससे अगर बेहतर आपको ब्रांचेज उसी कॉलेज में जाना है तो आप फ्लोट कर सकते हैं। फिर आपको जो भी मान के चलिए आपको मैकेनिकल ब्रांच मिला है तो आपको वहाँ पे सी एस मिल सकता है अगर आपका उस लाइक रैंक है तो उसी कॉलेज में। ये आपका फ्लोट का मतलब होता है। उसके बाद सरेंडर, इस बार आपको नया देखने को मिलेगा इसमें।
सरेंडर बेसिकली यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है allotted seat and participate in the CSAB round. आप जो आपको सीट अलॉट किया गया है आप उस सीट को सरेंडर कर रहे हैं और आप CSAB स्पेशल राउंड टू में बैठना चाहते हैं, बैठेंगे आप। इसका मतलब सरेंडर का हो गया। विदड्रॉ करना चाहते हैं तो जो भी आपको सीट मिला है उसको आप सरेंडर कर दिए और साथ में आप CSAB राउंड टू में नहीं बैठेंगे, मतलब आप अगर इंटरेस्टेड नहीं है तो आप विदड्रॉ कर सकते हैं। जो भी आप पे किए होंगे पैसा उसमें से आपको कुछ कट कर पैसा मिल जाते हैं। फिर एग्जिट कर सकते हैं आप। एग्जिट का मतलब यह है कि आपको स्पेशल राउंड वन में आपको कोई भी सीट अलॉट नहीं हुआ और आप सेकेंड राउंड में बैठना नहीं चाहते हैं। ये बेसिकली आपको ये सारे फर्स्ट राउंड के अलॉटमेंट के बाद करने को ऑप्शन मिलेगा, जो भी आपका कॉलेज मिला हो या नहीं मिला हो। उसके बाद ये सारे प्रोसेस होते हैं। उसके बाद आपको ऑनलाइन रिपोर्टिंग करना है, उसमें जो भी इंस्टीट्यूट के फ़ी होंगे उसको पे करना पड़ेगा, फ़ी टू। उसके साथ साथ आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और जो भी आपका क्वेरीज डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड होंगे वो सब क्लियर होंगे। उसके बाद फिजिकल वेरिफिकेशन होंगे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स का। उसके बाद आपको दो नवंबर को लास्ट डेट है, आपका जो भी डॉक्यूमेंट रिगार्डिंग क्वेरीज है उसका वेरिफिकेशन, ये सारी चीज़ लेकर फर्स्ट राउंड का आपका लास्ट डेट है दो नवंबर शाम पाँच बजे तक। उसके बाद आपको फिर से तीन नवंबर को आपको सेकेंड राउंड का सीट अलॉटमेंट जो भी है मतलब सी सब राउंड टू का अलॉटमेंट आ जाएगा, सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा तीन नवंबर शाम पाँच बजे। फिर आपको अगर आपको एक्सेप्ट करना है तो एक्सेप्ट कर सकते हैं। ऐसे करके जो भी प्रोसेस होते हैं वो सब फिर से आपको करना पड़ेगा। ये लास्ट राउंड है। ये जब आपको फाइनल हो जाता है, सीट आपका जब फाइनल हो गया, जो आपको अलॉट कर दिया गया प्रॉपर सीट, उसके बाद आपको फिर से ऑनलाइन रिपोर्टिंग करना पड़ेगा। अब जिनको फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला होगा उनको सेकेंड राउंड में कॉलेज मिलेगा, तो उनको सेकेंड राउंड के बाद फ़ी जो भी इंस्टीट्यूट फ़ी है उसको पे करना पड़ेगा। जो फर्स्ट राउंड में पे कर दिए होंगे उनको फिर से पे नहीं करना पड़ेगा। जब फिजिकल आप रिपोर्ट करेंगे तो जो भी कॉलेज का फ़ी होगा उस समय आपको फिर से करना पड़ेगा, बट सेकेंड राउंड के ऑनलाइन में आपको उस समय फ़ी पे नहीं करना पड़ेगा जिनको फर्स्ट राउंड में मिल गया होगा। तो ये सारी चीज़ वेरिफिकेशन होने के बाद फिर से आपको फिजिकली रिपोर्ट करना है। जिनको josaa में सीट मिला हो या फिर CSAB में सीट मिला हो, उनका डेट दिया गया है एक नवंबर से नौ नवंबर के बीच में आपको फिजिकली रिपोर्ट करना पड़ेगा। जो भी आपको कॉलेज अलॉट किया गया है उस कॉलेज में जाकर करना पड़ेगा। तो ये बेसिकली CSAB का शेड्यूल है। तो आप आई होप आप लोग समझ पाए होंगे कि ये क्या क्या होने वाला है। अभी इसका पच्चीस तारीख से शुरू हो गया ये सारी चीज़ और लगभग आपको बोल सकते हैं कि नाइन नवंबर तक चलेंगे ये सारे प्रोसेस। उसके बाद आप अपने अपने कॉलेज में फिर से मिलेंगे। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching this video.